आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दिए गए चित्र में अमीटर का पाठ्यांक क्या है ये हमको बताना है। चित्र में क्या क्या दिया गया है चलिए दर्शा देते अच्छे से, क्योंकि ये अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये एक प्रतिरोध है जिसका मान है दो ओम, ये दूसरा प्रतिरोध है जिसका मान है छः ओम, ये भी छः ओम का है। ये जो प्रतिरोध है वो तीन ओम के मान का है और वैसे ये प्रतिरोध भी तीन ओम के मान का है। वैद्युत स्रोत के बारे में अगर लिखे तो विभवांतर का मान दिया है चौदह वोल्ट, आंतरिक प्रतिरोध दिया है शून्य दशमलव आठ ओम का, ठीक है। अब यहाँ अमीटर ये है और इसकी हमको यहाँ पाठ्यांक बतानी है, मतलब इसमें से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है उसका मान बताना है, क्योंकि ये धन है ये ऋण है, तो धारा कुछ इस दिशा पर प्रवाहित होगी, तो इस दिशा पर अमीटर में भी धारा प्रवाहित होगी, वो हमको बताना है कितना धारा प्रवाहित हो रही है। तो इस परिपथ को हम एक बार और बना लेते हैं अच्छे से, ठीक है। चलिए ये हो गया मेरा वैद्युत स्रोत चौदह वोल्ट का शून्य दशमलव आठ ओम का आंतरिक प्रतिरोध वाला, ठीक है। यहाँ तक बना लिए, यहाँ तक, ठीक है। यहाँ बीच में क्या है, एक एमीटर है, वो भी दर्शा देते हैं। अब उसके पश्चात ये जो दो है, तीन ओम और छह ओम के प्रतिरोध, ये आपस में क्या है, समांतर क्रम पे है, तो ये बना दिया एक, ठीक है, कितने ओम का, छह ओम का, और ये बना दिया दूसरा तीन ओम का, ठीक है। वैसे यहाँ भी बना देंगे, ये छह ओम का और ये दूसरा जो है वो तीन ओम का, दोनों आपस में समांतर क्रम पे संलग्न है, ठीक है। हम बना देते हैं अब, ठीक। और उसके पश्चात आगे और इसको ले जाए तो एक और प्रतिरोध संलग्न है दो ओम का, उसको भी दर्शा देते हैं। तो ये हमारा नया प्रतिरोध बन गया। अब थोड़ा आसान लग रहा है, मान लिख दे, चलिए ये है दो ओम का, ये है छः ओम का, ये छः ओम का है, ये तीन ओम का है, ये तीन ओम का है, चौदह वोल्ट का विद्युत वाहक बल है, शून्य दशमलव आठ ओम का आंतरिक प्रतिरोध है। अब ये जो दो है, छः और तीन, आपस में कौन से क्रम में संलग्न है, समांतर क्रम में, और समांतर क्रम में संलग्न है तो दोस्तों हम तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए उसका व्युत्क्रम का मान पहले निकालते हैं, जो कि बाकी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के मान के बराबर होता है। दो प्रतिरोध है तो एक बटे आर वन धन एक बटे आर टू, एक बटे आर ई क्यू का मान हो जाएगा। तो एक बटे आर ई क्यू बराबर क्या आ जाएगा, एक बटे छः धन एक बटे तीन, ठीक है। हम एक ही स्थिति का निकालेंगे, दूसरे का भी उतना ही आएगा, क्योंकि दोनों के लिए मान जो है वो समान है, प्रश्न में समान मान दिए गए हैं। तो चलिए देखते हैं, ये एक बटे तीन को मैं दो बटे छः भी लिख सकता हूँ ताकि हर समान हो जाए छः और अंश का हम योग कर पाए, तो एक धन दो, इस तरीके से हमारा मान क्या आ जाएगा, एक बटे आर ई क्यू बराबर में तीन बटे छः, जिसको एक बटा दो भी लिख सकता हूँ। तो एक बटे आर ई क्यू का मान है, आर ई क्यू का मान रखना पड़ेगा तो वो एक बटे एक बटे दो लिखेंगे, जो कि दो बटे एक हो जाएगा या फिर दो हो जाएगा। तो इस तरीके से तुल्य प्रतिरोध हमारा दो ओम आया। इसी चित्र को दोबारा बनाएंगे नीचे, चलिए बना देते हैं, इसी चित्र को उठाकर नीचे डाल देते हैं, चलिए ठीक है। और जो जो संशोधन करने हैं वो कर लेते हैं अब, ठीक।
तो इस चित्र में हमको क्या संशोधन करना है, ये छः और तीन ओम के प्रतिरोध की जगह एक प्रतिरोध लगाना है, जिसका मान कितना होगा, इसके तुल्य प्रतिरोध के बराबर, जो कि हमने दो ओम लाया है, ठीक है। वैसे ही यहाँ भी कर देंगे क्योंकि मान तो समान है तो तुल्य प्रतिरोध भी समान ही होना चाहिए, दो ओम। तो दो ओम के दो प्रतिरोध आपस में श्रेणी क्रम में लग रहे हैं, क्योंकि मैं क्या करूंगा, मैं मीटर को यहाँ लगा देता हूँ और वो दो ओम वाले प्रतिरोध को यहाँ लगा देता हूँ। मेरा परिपथ अब भी वही है जो पहले था, इस पर कोई भी मान परिवर्तित नहीं हुए, क्योंकि धारा जो है वो एमीटर से भी होकर जाएगी, वही धारा जो दो ओम से होकर जा रही है, ठीक है। इनके बीच की धारा ज्ञात करें या साइड की धारा ज्ञात करें, धारा का मान तो एक ही मतलब है, ठीक। अब इन दोनों में कौन सा संयोजन लगेगा दोस्तों, दोनों आपस में श्रेणी क्रम पे है तो श्रेणी क्रम का संयोजन लग जाएगा, और श्रेणी क्रम संयोजन के लिए तुल्य प्रतिरोध जो होता है वो दोनों ही प्रतिरोधों के योग के मान के बराबर होगा, ठीक। तो आर ई क्यू बराबर क्या आया जाएगा, दो धन दो, क्योंकि दोनों प्रतिरोधों के मान दो ओम और दो ओम है, जुड़ के चार ओम हो जाएंगे, तो चार ओम का यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध प्राप्त हो जाएगा। इसी चित्र में संशोधन कर देते हैं हम, एक प्रतिरोध लगा देंगे जिसका मान क्या रखेंगे हम, जिसका मान रख देंगे चार ओम, ठीक है। ये चार ओम का प्रतिरोध है। अब हम क्या देख रहे हैं कि चार ओम और दो ओम के प्रतिरोध आपस में समांतर क्रम में संलग्न है। कुल प्रतिरोध कैसे निकालेंगे हम यहाँ पर कि ये दो आपस में समांतर क्रम में संयोजन है, तो यहाँ लिख देते हैं समांतर क्रम करके पहले, फिर हम समझ जाएंगे कि हमने क्या निकाला है। तो ये दोनों का समांतर क्रम संयोजन के लिए तुल्य धारिता, तुल्य प्रतिरोध अगर हम निकाले तो एक बटे आर ई क्यू बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे दो धन एक बटे चार, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटे चार। ये तो एक बटे आर ई क्यू का मान है, तो आर ई क्यू का मान क्या हो जाएगा, चार बटे तीन ओम, जिसके साथ ये शून्य दशमलव आठ ओम जो है वो श्रेणी क्रम में संलग्न है, तो कुल प्रतिरोध क्या हो जाएगा फिर, ये वाला मान धन ये वाला आंतरिक प्रतिरोध का मान, तो चार बटे तीन धन शून्य दशमलव आठ करेंगे, ठीक है। और इसको अगर हम जोड़ दे दोस्तों तो ये हमको क्या प्राप्त हो जाएगा, लगभग छः दशमलव चार बटे तीन ओम, इतना प्राप्त हो जाएगा, ठीक। अब इतना ओम का हमारे पास में प्रतिरोध कुल प्राप्त हो गई है। कुल धारा का मान निकालेंगे तो धारा बराबर क्या होगा, विभवांतर बटे प्रतिरोध। विभवांतर का मान चौदह है तो चौदह बटे में प्रतिरोध की जगह क्या लिखेंगे, छह दशमलव चार बटे तीन, तीन को ऊपर गुना कर देते हैं, ठीक है। उसके पश्चात यहाँ पर क्या करेंगे, हम मान देखेंगे तो हमारा मान क्या आ जाएगा, बयालीस, चौदह गुना तीन बयालीस होता है, बटे में छह दशमलव चार भाग देंगे तो हमारा मान क्या प्राप्त होगा, अब ये हो जाएगा लगभग छह दशमलव सात सात एम्पियर। ये तो कुल धारा का मान है, एमीटर से प्रवाहित कुल धारा हो रही क्या, नहीं, धारा का कुछ भाग अमीटर से प्रवाहित हो रहा है, कुछ भाग ऊपर से होकर जा रहा है। तो यहाँ हम करंट डिवीजन का मतलब जो धारा है उसका विभाजन का नियम लगा देते हैं। तो धारा विभाजन के नियम के हिसाब से अमीटर का पाठ्यांक अगर हम देखेंगे, चलिए लिख लेते हैं, यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं हम, अमीटर का पाठ्यांक। ये क्या हो जाएगा हमारे पास में, ये हो जाएगा हमारे पास में कि धारा कितनी प्रवाहित हो रही है वो मतलब आई, और उसके साथ गुना में क्या आएगा, हमको अमीटर का पाठ्यांक देखना है। अमीटर के लिए प्रतिरोध का मान कितना है हमारे पास में, चार ओम, ठीक है। समांतर में दो ओम का है तो ऊपर वाले पक्ष में क्या आता है, समांतर में जो प्रतिरोध है उसका मान दो, और नीचे पे क्या आता है, दोनों जो समांतर में प्रतिरोध है, दोनों प्रतिरोधों का यहाँ पर योग आता है। तो चार और दो है तो यहाँ लिख देंगे दो धन चार जो कि आगे चल के छः हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये छः दशमलव सात सात का गुना दो से होगा और नीचे क्या आ जाएगा, छः। अब गुना भाग करेंगे तो हमारा अमीटर का पाठ्यांक क्या आ जाएगा, अमीटर का पाठ्यांक है वो हमको प्राप्त हो जाएगा। हमको जो पाठ्यांक प्राप्त होगा एमीटर का, उसका मान हमारे पास में आ जाएगा लगभग दो दशमलव एक नौ एम्पियर, ठीक है। ये धारा हमको प्रवाहित होते हुए मिलेगी एमीटर से। तो यही दिए गए प्रश्न का हमारा उत्तर है दोस्तों। विकल्प में देखते हैं तो विकल्प में हमको सबसे नज़दीकी मान दो दशमलव एक आठ एम्पियर दिया गया है, जो कि दिए गए प्रश्न का सही उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।